चुनाव आयोग द्वारा लोकसभा चुनाव की घोषणा होते ही हिंगनघाट विधानसभा क्षेत्र में आदर्श आचार संहिता लागू कर दी गई है। वर्धा लोकसभा सीट पर दूसरे चरण यानी 26 अप्रैल 2024 को मतदान होगा। देश भर में वोटों की गिनती एक ही दिन 4 जून 2024 को होगी। उपविभागीय एवं सहायक निर्वाचन अधिकारी शिल्पा सोनाले ने प्रेस वार्ता में बताया कि लोकतंत्र के महापर्व इस चुनाव को पारदर्शी एवं भयमुक्त वातावरण में संपन्न कराने के लिए तालुका प्रशासन तत्पर है। वर्धा लोकसभा आम चुनाव की घोषणा के संबंध में 18 मार्च 2024 को उपविभागीय अधिकारी के सभा कक्ष में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया था। उस समय उपविभागीय अधिकारी बोल रहे थे। इस अवसर पर सागर कामड़ी नायब तहसीलदार उपस्थित थे। उप विभागीय अधिकारी शिल्पा सोनाने ने कहा कि भारत निर्वाचन आयोग ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर लोकसभा आम चुनाव 2024 की घोषणा की और तालुका में आदर्श आचार संहिता लागू कर दी है। भारत निर्वाचन आयोग ने वर्धा लोकसभा आम चुनाव कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी गई है और चुनाव आयोग की ओर से आदर्श आचार संहिता की जानकारी भी दे दी गई है। आयोग और जिला प्रशासन सोशल मीडिया, पेड न्यूज और फेक न्यूज पर कड़ी नजर रखेगा और जिला पुलिस अधीक्षक के मार्गदर्शन में साइबर सेल फेक न्यूज फैलाने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेगा। उप विभागीय अधिकारी ने नागरिकों से अपील की है कि सोशल मीडिया पर अपनी बात रखते समय सावधानी बरतें और गलत संदेश पोस्ट या फॉरवर्ड न करें। वर्धा लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में 46 हिंगनघाट विधानसभा क्षेत्र शामिल है। हिंगनघाट विधानसभा में कुल दो लाख उनब्बे हजार छिहत्तर मतदाता है। इसमें पुरुष मतदाता एक लाख अड़तालीस हजार पाँच सौ चौदह और महिला मतदाता एक लाख चालीस हजार पाँच सौ बासठ मतदाता है। हिंगनघाट लोकसभा क्षेत्र में मतदान केंद्रों की कुल संख्या 341 है। उन्होंने कहा कि मतदान जागरूकता के माध्यम से विभिन्न गतिविधियां संचालित कर इस चुनाव में विधानसभा क्षेत्र का मतदान प्रतिशत बढ़ाने का प्रयास किया जा रहा है। INBCN news के लिए हिंगनघाट से रवि येनुरकर की रिपोर्ट।